नमस्कार दोस्तों, हमारे पेनिनसुलर रीजन के अंदर 7000 किलोमीटर से भी ज्यादा आपको कोस्टल बाउंड्रीज देखने को मिलेंगी। 26/11 वाला अटैक आज भी हमने नहीं भूला है। तो यहां पर काफी लंबे समय से एक मांग चलती आ रही है कि जो समुद्री सुरक्षा है, जो कोस्टल एरियाज हैं, हाई सी हो गया, पूरा इंडियन ओशन हो गया, इन सभी चीजों को कोऑर्डिनेट करने के लिए जिस तरह से जो तीनों फोर्सेस को एक साथ लिंक करने के लिए आपने देखा होगा सीडीएस का गठन किया गया, चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ जिसका नेतृत्व इस समय बिपिन रावत जी के द्वारा किया जा रहा है, तो उसी प्रकार से जो maritime security है, जो सिर्फ और सिर्फ यहां पर मैरीटाइम चीजों से रिलेट करे, कोस्टल एरियाज, हाई सी, हर तरफ, उसके लिए हमें एक national Maritime Commission बनाना चाहिए। इनफैक्ट मैं आपको एक इंटरेस्टिंग चीज दिखाता हूं, 2005 का आप ये रिपोर्ट देख सकते हो, यहां पर बोला गया था setup national maritime commission, navy ने बोला था सरकार को, अभी तक वो चीजें नहीं हो पाई थी, लेकिन फाइनली आप यहां पर ये न्यूज देख सकते हो, India to get apex body for maritime challenges, जिसका नाम होगा national Maritime Commission. तो ये क्यों जरूरी है, क्या इंपॉर्टेंस है, किस तरह का स्ट्रक्चर होगा, हर एक चीज मैं आपको बताने वाला हूं। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी ही, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं बाय सर्चिंग अंकित अग्रवाल ऑफिशियल। और जैसा कि आपको पता है यूपीएससी के एग्जाम्स आ रहे हैं, अगर आप अपनी प्रिपरेशन कर रहे हो 2021, 22, 23 के लिए, तो आप हमारे कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर आपको कॉम्प्रिहेंसिव वे में Static, करंट, हर एक चीज यूपीएससी पर्सपेक्टिव से मिल जाएगा। तो चलिए देखते हैं एग्जैक्टली यहां पर हुआ क्या है, हम क्यों इसके बारे में डिस्कस कर रहे हैं। So because India will now finally have an apex body. Apex body मतलब एकदम सर्वोच्च ऊपर जो हमारे maritime security से रिलेट करती हो, जो कोस्टल लाइन है, हाई सी हो गया, हर तरफ उसको कंट्रोल कर सके, यहां पर किसी भी प्रकार का सिक्योरिटी का खतरा ना हो, इसके लिए ये पूरी बॉडी बनाई जा रही है। बेसिकली बताया जा रहा है कि काफी लंबे समय से एक ऐसे बॉडी का डिमांड हो रहा था जो कि पॉलिसी मेकिंग कर सके, एक पॉलिसी बना सके अच्छे से, इफेक्टिव कोऑर्डिनेशन हो, क्योंकि अगर आप कोस्टल से रिलेटेड चीजों को देखोगे, मरीन से रिलेटेड चीजों को देखोगे, मैं आपको आगे बताऊंगा किस तरह से जो स्ट्रक्चर है वो बहुत ज्यादा कॉम्प्लेक्स है। यहां पर एक मिनिस्ट्री से दूसरे डिपार्टमेंट से लेकर हर तरफ कोऑर्डिनेट करना पड़ता है, तब जाकर चीजें कहीं ना कहीं एक डिसीजन लिया जा पाता है। तो फाइनली इन सब चीजों को देखते हुए ये जो National Maritime Commission बनाने का निर्णय है वो ऑलमोस्ट ले लिया गया है। लेट मी टेल यू, यहां पर जो कैबिनेट कमिटी ऑन सिक्योरिटी होती है, जो कि सिक्योरिटी से रिलेटेड चीजों को एकदम देखती है, उसके ऊपर डिसीजन लेती है, जिसको प्राइम मिनिस्टर के द्वारा इवन चेयर किया जाता है, कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी, उनके द्वारा यहां पर अब फाइनल नॉड मिलना बाकी है। मतलब चीजें ऑलमोस्ट हो चुकी हैं कंप्लीट, लेकिन सीसीएस यहां पर अब फाइनल डिसीजन ले लेगी बहुत ही जल्द, और ये वाला जो बॉडी है आपका National Maritime Commission, ये बन जाएगा। कब तक बनेगा इसको लेकर आप देख सकते हो, जो हमारे चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ हैं जनरल बिपिन रावत जी, उन्होंने यहां पर बताया कि मिडिल ऑफ दिस ईयर, ठीक है, तो मे बी जून जुलाई तक आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि इसका जो पूरा ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर है वो बताया जाएगा। स्ट्रक्चर किस प्रकार से होगा तो देखिए अभी तक पब्लिकली यहां पर पब्लिक डोमेन में इस चीज को शेयर नहीं किया गया है, लेकिन स्टिल आप कह सकते हो कि इसको हेड किया जाएगा एक कोऑर्डिनेटर के द्वारा। जिस तरह से सीडीएस हेड करते हैं तीनों सेनाओं को, मजबूत करने के लिए। उसी प्रकार से national maritime security coordinator का एक पोस्ट बनाया जाएगा जो डिफरेंट स्टेक होल्डर्स हैं। अब देखिए स्टेक होल्डर कौन कौन से हैं, यहां पर सेंट्रल मिनिस्ट्रीज के अंदर अलग अलग मिनिस्ट्रीज, क्योंकि मैरीटाइम की जब मैं बात करता हूं तो यहां पर सिर्फ ऐसा नहीं है कि नेवी आती है, नेवी के अलावा आप देखो जो फिशरीज है, जो एग्रीकल्चर फिशरीज अलग से मिनिस्ट्री है, उनको चीजों को देखना होता है। यहां पर कोस्टल रीजन से रिलेटेड जो सिक्योरिटी है वो कौन सी मिनिस्ट्री देखेगी, होम मिनिस्ट्री हो गई, इसके अलावा अलग अलग डिपार्टमेंट हो गए, शिपिंग, फिशरीज, अलग अलग डिपार्टमेंट, उन सबको एक साथ जुटाना। प्लस यहां पर इतनी जो बड़ी बाउंड्री है हमारी कोस्टल लाइंस की, उसमें अलग अलग राज्य देखने को मिलेंगे। तो स्टेट गवर्नमेंट हो गया, यूनियन टेरिटरीज हो गई, navy, coast guard, custom, intelligence agencies हो गई, पोर्ट अथॉरिटीज हो गई। आप जस्ट सोच के देखो कि इतना बड़ा वेब है, इन सबको एक साथ कैसे लाया जाएगा एक प्लेटफॉर्म पर, इसकी वजह से ये जो पूरा स्ट्रक्चर है वो आपका बनाया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि ये इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट क्यों है। इंपॉर्टेंट इसीलिए है क्योंकि यहां पर एक फुल टाइम फ्रेमवर्क की हमें आवश्यकता है जो कि काफी समय से मिसिंग था, कि इतने सारे प्लेयर होने की वजह से, और हर एक प्लेयर का अलग अलग रोल होता है, हर एक डिपार्टमेंट मिनिस्ट्रीज का अलग अलग रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है, तो इसी की वजह से पिछले कई समय से इसकी चर्चा हो रही है और बोला जा रहा है कि हमें बॉडी बनानी चाहिए। तो फाइनली जाकर आप कह सकते हो it could never take concrete shape, कि अभी तक जो डिमांड हो रही थी वो कभी भी नहीं हो पाया। 26/11 का जो मुंबई टेरर अटैक हुआ था 2008 में, आपको याद होगा, उस समय जो कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी है उनके एजेंडा पर यह वाला आया था कि हमें एक maritime security एडवाइजरी बोर्ड बना देना चाहिए जिसमें सिक्योरिटी एडवाइजर होंगे, इसको हेड करेंगे, लेकिन ये रूप में नहीं आया, मतलब इसको बनाया नहीं गया। इनफैक्ट मैं तो आपको इसके पहले चीजों को ले जाना चाहता हूं। 1999 में कारगिल वॉर हुआ था और यहां पर इन सभी चीजों को देखकर एक ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स बनाया गया था, उनके द्वारा रिपोर्ट जारी की गई थी। और उसी रिपोर्ट में मैं बता दूं, जो अभी सीडीएस का गठन किया गया ना, चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ, उस रिपोर्ट में भी इसी का जिक्र था कि एक तो ये बनाना चाहिए, प्लस इसी रिपोर्ट में यह बोला गया था कि maritime affairs से रिलेटेड चीजों को देखते हुए हमें एक apex body बनानी चाहिए। तो डिमांड तो आप देख सकते हो क्लियरली बहुत समय से होती आ रही है, लेकिन चीजों को अभी तक लाया नहीं गया था। फाइनली मैं आपको बताता हूं कि ऑब्वियस सी बात है कुछ ना कुछ चीज तो बनाना था, तो यहां पर एनसीएसएमसीएस, ये आप देख सकते हो, national committee on strengthening maritime and coastal security against threat from the sea, इसी को कहा जाता है एनसीएसएमसीएस। तो 26/11 का जो स्ट्राइक हुआ था उसके बाद फाइनली जाकर अगस्त 2009 में आप देख सकते हो कि इस बॉडी का गठन किया गया और इसको चेयरमैन कौन कर, चेयर कौन करते हैं, कैबिनेट सेक्रेटरी। कैबिनेट सेक्रेटरी इसके चेयरमैन हैं जो इसको हेड करते हैं। लेकिन प्रॉब्लम है इसमें बहुत सारी, ये बॉडी ऐसा कोई नहीं है कि हमेशा मिलती रहती होगी और हमेशा ध्यान देखती होगी, क्योंकि कैबिनेट सेक्रेटरी की हम बात कर रहे हैं, उनको तो बहुत सारे काम होते हैं। तो क्या आपको लगता है कि यहां पर वो जल्दी से मिलते होंगे और मैरीटाइम के ऊपर स्पेसिफिकली फोकस कर पाएंगे? ऑब्वियस सी बात है, नहीं हो पाएगा। वो बहुत ओकेशनली मिलते हैं, क्योंकि यहां पर अगर मीटिंग होगी तो जो तेरह कोस्टल स्टेट्स हैं, यूनियन टेरिटरीज हैं, सभी को साथ बैठकर, अलग अलग स्टेक होल्डर्स को साथ बैठकर सारी चीजों का प्रोग्रेस रिव्यू लेना होता है, लेकिन वो चीजें बार-बार पॉसिबल नहीं हो पाती। ऑल्दो यहां पर बताया गया है कि कई सारे स्टेप्स लिए गए हैं इनके द्वारा, जैसे कि कोस्टल रडार नेटवर्क हो गया, रडार के माध्यम से हम चीजों को ट्रैक कर सकें, स्टेट मरीन पुलिस स्टेशन बनाना हो गया, इस तरह की चीजें बताई गई हैं, लेकिन अभी भी बहुत सारे वर्क हैं जो कि बाकी हैं, वो नहीं बनाया गया था। इनफैक्ट यहां पर रिसेंटली दो तीन साल पहले एक और डिसीजन लिया गया था गुरुग्राम के अंदर I F C I O R, इसको आप ध्यान रखिएगा, information fusion centre Indian Ocean region, ये गुरुग्राम में खोला गया था। इसका मेन काम ये होता है कि पूरे देश भर में अलग-अलग जो इंटेलिजेंस के इनपुट्स मिलते हैं, फीड मिलते हैं, उनको एक साथ एकत्रित करना और यहां पर उसको अरेंज करना और देखना कि किस तरह का थ्रेट हो सकता है। मतलब ये टेक्नोलॉजी के माध्यम से चीजों को एक साथ लाने की कोशिश की गई थी I F C I O R, और 2018 से ये गुरुग्राम में आपको देखने को मिलेगा। इनफैक्ट ये बताया जाता है कि पिछले साल इसने बहुत सारे इंसिडेंट्स को मॉनिटर किया था, 1998, मतलब 2000 इंसिडेंट्स को इसने मॉनिटर किया था और जो भी उसको लेकर कदम उठाने थे, जानकारी देनी थी, उनके द्वारा दिया गया। लेकिन स्टिल आप कह सकते हो कि जो प्रॉपर प्रोजेक्ट होना चाहिए नेशनल मैरीटाइम डोमेन अवेयरनेस का, वो प्रॉपर परमानेंट जो प्रोजेक्ट है जो सभी चीजों को एक साथ लेकर चले, वो अभी भी मिसिंग है। तो इंटीग्रेटेड इंटेलिजेंस ग्रिड होना चाहिए जो डिटेक्ट कर सके किसी भी थ्रेट को, एक कॉन्क्रीट शेप में अभी तक नहीं आया था। तो फाइनली हम कह सकते हैं कि ये वाली जो बॉडी है जो कि बहुत ही जल्द इसको बनाई जाएगी, ये आपका एक काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकती है। तो आई होप कि इसके बारे में मैंने आपको बता दिया, लेकिन जाने से पहले एक बहुत ही इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको बताता हूं कि अगर हमारी समुद्री सीमा सुरक्षित रहेगी, जो पूरा इंडियन ओशन अगर सुरक्षित रहेगा, तभी जाकर हम ग्रोथ में भी इजाफा कर सकते हैं। जब हम जीडीपी में बात करते हैं, इसका डायरेक्ट रिलेशन आपको देखने को मिलेगा। इसको कहते हैं हम भारत की ब्लू इकोनॉमी। ब्लू इकोनॉमी क्यों? क्योंकि जो समुद्री सीमा है उसमें बहुत सारे इंपॉर्टेंट चीजें हैं हमारी, उसको प्रोटेक्ट करने की आवश्यकता है, और ये तभी हो पाएगा जब इस तरह के हम बॉडी बनाएंगे। तो यहां पर आप देख सकते हो कि 7517 किलोमीटर लंबा, लंबा जो कोस्ट, कोस्ट लाइन है वो देखने में मिलता है। आइलैंड्स आप देखिए चौदह सौ, थर्टीन हंड्रेड नाइनटीन एट आइलैंड्स हैं, 9 कोस्टल स्टेट्स हैं, 4 यूनियन टेरिटरीज हैं। टोटल डिस्ट्रिक्ट की बात करें कोस्टल से जो रिलेटेड हैं वो 77 डिस्ट्रिक्ट्स आपको देखने को मिलेंगे। मतलब कि भारत की करीब 18% आबादी जो कोस्टल एरियाज है वहां पर आपको देखने को मिलती है। इसके अलावा हमारे बहुत सारे इंपॉर्टेंट इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स हैं, जैसे कि न्यूक्लियर प्लांट्स हो गया, रिफाइनरीज हो गए, मेगा सिटीज हो गए, सब कुछ आपको कोस्टल लाइंस में देखने को मिलेगा। तो इसकी प्रोटेक्शन की भी तो जिम्मेदारी हमारी होनी चाहिए। और एक तरह से जो पूरा इंडियन ओशन अगर आप देखोगे तो ग्लोबल इकोनॉमिक हाईवे जैसा बन गया है। मतलब बड़ी मात्रा में जो शिप्स हैं वो पूरे इस इंडियन ओशन से गुजर रही हैं। वहां पर जो चाइना है वो अपनी अपॉर्चुनिटी ले, लेने की कोशिश कर रहा है अलग-अलग देशों के साथ। तीसरी लार्जेस्ट बॉडी है ये पूरे इंडियन ओशन। रिच है, यहाँ पर ऑयल और मिनरल रिसोर्सेज भी आपको काफी हद तक देखने को मिलते हैं। कल ही मैंने वीडियो बनाया था कि यहाँ पर ओएनजीसी जो है वो केजी बेसिन पे बड़ी मात्रा में जो गैस है उसका उत्पादन बहुत ही जल्द करने वाला है दो तीन महीने के बाद से। तो यहाँ पर इकोनॉमिक थ्रेट और जो अपॉर्चुनिटीज हैं वो हमारे सामने खड़ा है। डिपेंड करता है कि भारत इस इस पूरे चैलेंजेस को किस तरह से नेगोशिएट करता है और एक साउंड मैरीटाइम अंडरस्टैंडिंग, एक सिक्योरिटी फ्रेमवर्क जो है वो हम बनाने में सफल होते हैं, क्योंकि जब वो होगा तभी हमारे देश में जो इकोनॉमिक ग्रोथ है वो भी हमें देखने को मिल सकती है। तो ये पूरा वीडियो था regarding national maritime commission. Recently इसको लेकर जो है कुछ मीडिया रिपोर्ट्स में खबर आई थी और मैंने सोचा आपको इसके बारे में बताना चाहिए। बहुत ही जल्द ये ऑफिशियली जब चीजें आ जाएंगी, जब cabinet cabinet committee on security के द्वारा अनाउंस कर दिया जाएगा फ्रेमवर्क वगैरह, तो मैं अभी आपको इसके ऊपर फर्दर अपडेट्स दे दूंगा। जाने से पहले यहां पर एक इंटरेस्टिंग आपके लिए क्वेश्चन लेकर आया हूं। आपको बताना है which harbour is protected by a rocky headland, मतलब कि वो पर्टिकुलर पोर्ट हार्बर के बारे में आपको बताना है जहां पर उसको डॉल्फिन्स नोज कहते हैं, मतलब कि एक रॉकी पत्थर जैसा कुछ बना हुआ है, एक स्ट्रक्चर जो है उस हार्बर को प्रोटेक्ट करता है और तो उसको डॉल्फिन्स नोज कहते हैं। तो कौन से हम हार्बर की यहां पर बात कर रहे हैं, पोर्ट की बात कर रहे हैं। इसका जो राइट आंसर होगा आपको मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही। अगर आप इंस्टा पे नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी आप इसका राइट आंसर ले सकते हैं। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई भी कोर्स परचेस करना चाहते हैं, StudyIQ ऐप पर जा सकते हैं। होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.